हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप? I hope आपने लास्ट लेक्चर को ढंग से पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा और आपको ये बात बिल्कुल समझ में आ गई होगी कि हमने जो तीन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल पढ़े हैं, ठीक है, तो क्यों ये चैप्टर, हाँ चार पढ़े हैं सॉरी, क्यों ये चैप्टर एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, है ना। I hope exam मैंने कुछ क्वेश्चन तो दिए नहीं थे आपको करने के लिए, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं अपना अगला लेक्चर और फिर से बढ़ते हैं इस कदम की तरफ, ठीक है, जिसका नाम है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है। टेन टेन कहाँ थे हम, कहाँ थे हम? पेज नंबर ट्वेंटी वन पे आ जाइए अपनी बुक के, ठीक है जी, राइट। अब देखो, पिछली क्लास में हमने जो पढ़ा वो थे फेयोल सर के प्रिंसिपल, ये पढ़े थे, याद आ रहा कुछ? पहला डिवीजन ऑफ वर्क, मैकडी वाला एग्जाम्पल, दूसरा अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, तीसरा डिसिप्लिन, ठीक है, हामिद खान वाली स्टोरी, राइट। चौथा चौथा चैप्टर कौन सा है? चौथा यूनिटी ऑफ कमांड, ठीक है जी। और आज शुरू करते हैं हम अपना अगला टॉपिक, जिसे हमें क्या बोलना है, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। अब देखिए, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन की अगर मैं आपसे बात करूं तो कुछ नाम से पता लग रहा है डायरेक्शन की बात चल रही है। किसकी बात चल रही है? डायरेक्शन की, ठीक है ना। अब डायरेक्शन का मतलब क्या है यहाँ पे, यानी कि एक तरफ बढ़ना, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, ठीक है ना, राइट, एक तरफ बढ़ना। अच्छा, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, आपने कभी हॉकी के मैच देखे हैं? हॉकी सर हॉकी के मैच नहीं देखे, पर पापा के तरफ से हॉकी खाई जरूर है, मैंने भी बहुत खाई है बचपन में, है ना, हॉकी डंडे, है ना, बचपन में खूब पिटाई होती थी। आजकल ज़माना ऐसा नहीं है, ठीक है, हम तो पिट के ही मानते थे। हाँ सर, हॉकी का एक मैच देखा है हमने, पता किसमें, चक दे इंडिया में, चक दे ओ चक दे इंडिया। तो उसमें देखो हॉकी का जो मैच होता है उसमें क्या होता है, उसमें सारे के सारे प्लेयर एक ही तरफ, एक गोल पोस्ट इधर होता है, एक गोल पोस्ट इधर। सेम बात चलती है फुटबॉल में, ठीक है ना। अगर फुटबॉल की बात करें, ठीक है, तो फुटबॉल में भी अगर आप देखेंगे तो उसमें भी आप एक चीज ऑब्जर्व करते हैं कि जितने भी लोग होते हैं इस टीम के, ये गोलकीपर होता है, ये डिफेंडर हो गया, ये आगे फॉरवर्ड हो गया, ये इस टीम के लोग हो गए, ठीक है। ये इस तरफ इस तरफ अपनी गर्दन करके खड़े होते हैं, अपनी डायरेक्शन इसी तरफ रखते हैं, और ये वाले इस तरफ रखते हैं। यानी सबको पता होता है कि बॉल जब भी आनी है इस तरफ मारनी है, इन वालों को पता होता है बॉल जब भी आनी है उस तरफ मारनी है। हॉकी में भी यही है, ठीक है ना। चक दे इंडिया देखी है आपने, तो एक ही तरफ सारे के सारे लोग भागते हैं, यानी कि एक ही डायरेक्शन में सबको एक ही डायरेक्शन सिखाई जाती है कि भैया दूसरे के गोल में क्या करना है, बॉल को मारना है, फेंकना है, यानी उसे बोलते हैं डायरेक्शन। और उन सबको जब हम यूनाइट करते हैं, उन सबको जब हम यूनाइट करते हैं कि सारे के सारे लोग मिलके उसी डायरेक्शन में भागेंगे, ठीक है ना, तो उसे हम बोलते हैं यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, कि एक तरफ सभी को भागना है, इसमें हम सबकी क्या होनी चाहिए, यूनिटी होनी चाहिए, यानी कि हम सबका एकता होनी चाहिए। समझ ना बात। तो all the units of organisation, मैं किसकी बात कर रहा हूं यहाँ पे, यहाँ किसकी बात चल रही है, ऑल the units, ठीक है। और भाई और बहनों, यहाँ यूनिट्स का मतलब क्या होता है, कंपनी के अलग अलग डिपार्टमेंट्स, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग, ठीक है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग, एच आर डिपार्टमेंट अलग। तो ऑल the units यानी कि all the departments of the organisation यानी company should aim and move toward the one direction, ठीक है ना, एक ही तरफ भागना है, एक ही तरफ, वन एक ही डायरेक्शन की तरफ भागना है, ठीक है ना, जिसे हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनाइजेशन गोल्स। तो आपको बात समझ में आई होगी, ठीक है, ठीक है ना। तो इसमें ये एग्जांपल आपने आपको बताया हॉकी का और फुटबॉल का। सिमिलरली, ठीक है, एग्जांपल क्या लिखेंगे, चलिए इस पे लिख के बताता हूं मैं आपको। अगर हम बात करें यूनिटी ऑफ डायरेक्शन की, तो हेडिंग क्या डालेंगे, डायरेक्शन, ठीक है। एग्जाम्पल इन फुटबॉल या in hockey all the players किस तरफ भागते हैं, मूव टुवर्ड्स वन डायरेक्शन, यानी move forwards toward common goal. इधर भागते चलो, भागते चलो, भागते चलो, धनाधन दौड़ दौड़ लगाते हैं। सिमिलरली, बिल्कुल इसी तरीके से इन मैनेजमेंट ऑल एम्प्लॉइज किस तरफ दौड़ते हैं, should have, किस तरफ दौड़ना है एम्प्लॉय को भी, यानी should have common direction, सभी की डायरेक्शन कॉमन होनी चाहिए, यानी कि वो और वो क्या होती है, कंपनी के ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स। I hope बात घुटनों तक पहुंच चुकी होगी। पहुंच चुकी नहीं पहुंची? हाँ सब बिल्कुल पहुंच गई, घुटनों के बिल्कुल अंदर समा गई है, ठीक है, घुटनों तक आपके बात पहुंच गई होगी, उसे सेव रखनी है ये बात, समझ गए बात। तो ये हो गया यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। अब देखिए एग्जाम में इसका क्वेश्चन क्या आया था, कई बार ये हॉट क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, बहुत ही गर्म गर्म क्वेश्चन है ये। तो ये एग्जाम का गर्म गर्म क्वेश्चन क्या है, एक बार एग्जाम में देखिए क्या है। चलो बात करते हैं एक ऐसी कंपनी, बताओ एक ऐसी कंपनी जो दो चीजें बनाती हो प्रोडक्ट। चलो बताता हूँ कौन सी ऐसी कंपनी है जो कार भी बनाती है और स्कूटी भी बनाती है। जल्दी सोचो, जल्दी जल्दी सोच के बताओ कौन सी कंपनी है। सोच सक सोच पा रहे हो नहीं सोच पा रहे? कार भी बनाए, स्कूटी भी बनाए, ठीक है। घड़ी कांटा शुरू हो चुका है, तीस सेकंड का वक्त आपके पास है। कौन सी कंपनी है सर? एक कंपनी है, बिल्कुल सही जवाब, होंडा। होंडा कार भी बनाती है, होंडा सिटी, ठीक है ना, और होंडा स्कूटी बनाती है, होंडा एक्टिवा, ठीक है। तो होंडा कंपनी क्या करती है? मैन्युफैक्चर या produce car and scooty, right. तो उन्हें क्या करना चाहिए? It having, यानी company having two separate division. क्या उन दोनों का एक ही डिवीजन हो सकता है? कि मतलब होंडा का भी एक ही डिवीजन है और बाइक का भी और कार का भी एक ही डिवीजन है, स्कूटी का भी एक ही डिवीजन है। मतलब बाइक की मार्केटिंग और स्कूटी की मार्केटिंग, बाइक के टारगेट और स्कूटी के टारगेट, ठीक है, बाइक और स्कूटी कर रहा हूँ सॉरी, बाइक का टारगेट और कार का टारगेट सेम हो सकता है क्या? बताओ, हो सकता है क्या सेम? नहीं भैया, बाइक हो गई है कि नहीं बात। ड्राइंग तो मेरी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है, यहाँ तुम बैठे हुए हो, राइट, और कार हो गई, ठीक है ना। तो बाइक के और कार के, तभी तो मैंने बच्चों ने ड्राइंग ली थी, समझ चुके होंगे आप। तो बाइक का और स्कूटी का और कार का क्या एक ही टारगेट हो सकता है? कार की मार्केटिंग चल रही है होंडा सिटी के हिसाब से, भैया बहुत सेलिब्रिटी को रखा है, क्या स्कूटी की मार्केटिंग वैसे हो सकती है? नहीं। समझ ना बात। स्कूटी का टारगेट है भैया एक लाख स्कूटी बेचनी है हमें दिवाली के महीने में, तो क्या कार एक लाख बेच सकते हो? नहीं। तो इसलिए उन्होंने क्या कर रखा है, दो अलग अलग डिवीजन बना रखे हैं, एक होंडा स्कूटी और एक होंडा कार, ठीक है ना, टू सेपरेट डिवीजन।
समझ आई बात? फॉर बोथ, दोनों ही डिवीजन के लिए, ठीक है, क्या लिखेंगे? For both car and bike, each division, two separate division for both car and bike, comma लगाते हैं, each division has its own goals and plan etcetera. सभी डिवीजन के गोल और प्लान क्या है? अपने अपने खुद के अपने खुद के प्लान और वो हैं, एक साथ हैं, ठीक है, गोल और प्लान अलग अलग हैं। तो बताओ which principal, बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है, which principle is followed. ठीक है, अगर मैं पढ़ा रहा हूं तो आपको लग रहा होगा सर आंसर तो यही देना है, ठीक है, लेकिन उससे भी जरूरी चीज है कि जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो आप इसको क्या जवाब देंगे ये बताओ। डेंजर क्वेश्चन है, तो क्या जवाब देंगे? तो कई बच्चे इसका जवाब नहीं दे पाते, तो आंसर पता है क्या है? This answer is the principle is followed called unity of direction. तो ये डायरेक्शन है, दोनों ही दोनों डिवीजन अपनी अपनी डायरेक्शन में जा रहे हैं। सुन ना बात? नहीं तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन ये एग्जाम में एक बार आ चुका है, तो इसलिए ध्यान से इसको याद करना है। अब बात आती है सर पिछली बार की तरह, ये तो जानना बहुत जरूरी है, अगर मैं यूनिटी ऑफ डायरेक्शन फॉलो करता हूं तो इसके क्या दो पॉजिटिव इफेक्ट हैं, और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन अगर फॉलो नहीं करता हूं तो उसके क्या नेगेटिव इफेक्ट हैं। ठीक है, बताइए, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन अगर मैं फॉलो करता हूं तो क्या होगा, क्या फायदा होगा? अचीव कॉमन गोल, ठीक है, एक तो गोल अचीव होगा, दूसरा बताओ, दूसरा क्या फायदा होगा अगर मैं यूनिटी ऑफ डायरेक्शन फॉलो करता हूं, राइट। दूसरा फायदा होगा यूनिटी ऑफ एक्शन, हम मिलके काम करेंगे, हमारे एक्शन यानी कि हमारी वर्किंग में यूनिटी होगी। और अगर मैं यूनिटी ऑफ डायरेक्शन फॉलो नहीं करता, नहीं करता लोग क्या कर लोगे, तो बताओ मुझे क्या इससे कंपनी को, किसी भी कंपनी को क्या नुकसान होगा, बताओ क्या लगता है? पहला नुकसान क्या होगा? Achieve common goal, goal achieve नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और दूसरा यानी कि मैं दोनों दोनों मान लो कार का और स्कूटी का प्लान या उनकी मार्केटिंग अगर मैं एक कर दूं, ठीक है, तो क्या होगा बताओ? डायरेक्ट एक ही डायरेक्शन में चल रहे, लोग अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है, उसका प्लान कुछ और होना चाहिए, इसका प्लान कुछ और होना चाहिए, तो क्या होगा? Wastage of resources, lack of coordination, lack of कोऑर्डिनेशन आप पिछले चैप्टर के लेक्चर नंबर टेन में पढ़ चुके हैं, ठीक है। मुंबई डब्बा वाला याद होगा आपको, उसकी केस स्टडी मैंने अलग से डाल भी रखी है, आप उसको ध्यान से देख सकते हैं। तो लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन होगा, वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज भी लिख सकते हैं, समझ में आई ना बात, राइट। तो I hope इतनी बात आपको समझ में आई होगी कि यूनिटी ऑफ डायरेक्शन क्या होता है, ठीक है जी। अब ये जो बात है, मैं आपको बार बार यही बात समझाता हूँ, ये जो बातें हैं, ये जो प्यार भरी बातें हैं, इन बातों को आपको इस पेपर पे नहीं लिखना, ये तो मैं लिख रहा हूँ आपके लिए पेपर पे, ठीक है। उन बातों को कहाँ लिखना है, ये साइड वाला पेज जो खाली है, इसके जस्ट साइड वाला पेज देख रहे हो खाली है पूरा, ये इस पेज पे लिखना है ये सारी बातें, ठीक है। ये ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब आप एग्जाम में बुक खोलेंगे, ये वाली बुक, जब आप ये वाली बुक एग्जाम में खोलेंगे तो आपको इसके अलावा कोई और बुक ओपन करने की जरूरत नहीं है। ये रहा सारा का सारा डाटा और ये उसके सारे एग्जाम्पल साइड वाले पेज पे, ये उसके सारे हॉट्स साइड वाले पेज पे, ये उसकी सारी केस स्टडीज साइड वाले पेज पे, आप जो मैं आपको लिखवा रहा हूँ वो, और जो साइड वाले और जो केस स्टडीज हैं वो पीछे आपको एंड में दी जा चुकी हैं, समझ रही बात। इसलिए इधर उधर कॉपी में लिखना बेकार है, इसलिए साइड वाला पेज खाली दिया है, ठीक है। अगर ऐसा करना होता कि मुझे कहीं और लिखवाना होता तो मैं यहाँ पे भी प्रिंट करा के देता आपको, समझ में आ रही है बात, ठीक है। हाँ सर बिल्कुल समझ चुके हैं, आप हमें रोज एक बात समझाते हैं और रोज मुझे समझानी पड़ेगी कि इस वाले साइड वाले पेज पे ही ये सब लिखना है। अब अगला जो बहुत ही खतरनाक पॉइंट है, जो बहुत जरूरी है, वो है subordination of individual interest to a general interest. ये हेनरी फेयोल ने ये उठाया भैया आर्मी से, जर्मनी की आर्मी हो गई या फ्रांस की आर्मी हो गई, फ्रांस में जन्म हुआ था ना उनका, समझ आ रही है बात, या इंडियन आर्मी हो गई। आर्मी में सब जगह एक ही रूल सिखाया जाता है, ठीक है। बहुत सारी आर्मी की पिक्चरें आपने देखी होंगी, जैसे अभी उरी पिक्चर आई, ठीक है, उसके पहले एक बॉर्डर पिक्चर भी आई थी, आई थी ना बॉर्डर पिक्चर सनी देओल वाली, ठीक है, जिसमें सनी देओल खूब चिल्लाता है, है कि नहीं बात, राइट। बहुत ही मजेदार पिक्चर थी वो भी, ठीक है। तो वो पिक्चर भी आई, और उससे पहले भी कारगिल, एल ओ सी, मतलब ऐसे बहुत सारी पिक्चरें हमारी देशभक्ति के ऊपर आ चुकी हैं, पुराने जमाने में भी आ चुकी हैं। उन सभी फिल्मों को अगर आप देखोगे और जिनके मम्मी पापा आर्मी में हैं या रिलेटिव जो भी आर्मी में है उनसे आप पूछोगे तो ये जो रूल है ना, ये आर्मी का रूल है, ठीक है। अभी भी हम सुनते आते हैं कि कितने सारे लोग शहीद हो गए, ठीक है, कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में इतने सारे लोग आतंकवादी से लड़ते हुए शहीद हो जाते हैं हमारे आर्मी के जवान, राइट। तो भैया उनको क्यों क्यों वो अपनी जान जोखिम में डालते हैं और क्यों वो ऐसी जगह पे पोस्टिंग ले लेते हैं जहां पे बिल्कुल टेररिस्ट कभी भी अटैक कर सकते हैं। सोचो आप, पुलवामा में अटैक हुआ, चालीस पचास हमारे जो सिपाही थे, हमारे जो आर्मी पर्सन थे मारे गए। क्यों ऐसी जगह पे वो क्यों पोस्टिंग ले लेते हैं और डरते नहीं है? रीजन पता क्या होता है? ये उन्हें एक ही बात समझाई जाती है, एक ही बात, और ये बात आप समझ लें आप भी कि भैया जो देश है है ना। पहले देश है फिर हम है, ये हमारे लिए भी बात लागू होती है, है ना, राइट। नेशन फर्स्ट, एक बात जो हमेशा हमें सोचनी चाहिए, नेशन फर्स्ट, पहले हमारा देश है फिर बाकी चीजें हैं, बाकी सब चीजें बेकार है, पहले अपना देश है। तो पहले देश के लिए काम करना पड़ेगा, देश के लिए कुछ करना पड़ेगा। हम आर्मी में नहीं है पर हम देश के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर अभी एक बहुत ही वायरल है एक चीज जिसे हम बोलते हैं स्वच्छ भारत अभियान, तो ये भी तो हम आर्मी में नहीं है तो क्या हुआ, हम उनके अपने देश के लिए तो कर सकते हैं ना, कर सकते हैं नहीं कर सकते? आप मुझे बताएं, आप लोग खुद अब इतने समझदार हो चुके हैं कि अब आप कूड़ा या गंदगी इस तरीके से सड़कों पर या कहीं भी नहीं डालते, डस्टबिन में ही डालते हैं। पर हम इससे आगे एक लेवल और जा सकते हैं, और वो ये है कि अगर कोई डाल रहा है, ठीक है, उससे लड़े नहीं, उसको आराम से समझाएं, और वो नहीं समझ रहा तो उसने जो कूड़ा फेंका उसको उठाकर हम क्या कर सकते हैं, डस्टबिन में डाल सकते हैं। तो शायद कभी ना कभी तो उसके दिल पे बात लगेगी, हाँ भैया कोई मेरा फेंकी हुई चीज को उठा के डस्टबिन में डाल रहा है। तो इनडायरेक्ट वे भी होता है उसको समझाने का कि आप वो काम करें जो वो नहीं कर रहा। तो इससे हमारी रेपुटेशन, हमारी इज्जत या हमारी मार्केट में रिस्पेक्ट नहीं गिर जाएगी, बस मुझे लगता है बढ़ेगी। और समझ में आई ना बात? तो हम इतना काम तो कर ही सकते हैं, राइट। दूसरी चीज जो आर्मी में सिखाई जाती है नेशन फर्स्ट के साथ साथ, वो यही सिखाई जाती है कि अपना हमेशा स्वार्थ, अपना इंटरेस्ट सेकेंडरी है। Your interest is your interest. हमारा इंटरेस्ट क्या होगा बताओ? हमारा इंटरेस्ट होगा हमारी फैमिली, है ना, पैसा, ठीक है, घर में जाके मिलने के लिए छुट्टियां, हॉलीडेज, घूमने फिरने जाना, हम छुट्टियों में घूमने जाते हैं, आप जून के महीने में आप भी घूम के आए होंगे, ये हमारा इंटरेस्ट है। तो your interest, जो हमारा इंटरेस्ट है आर्मी में सिखाया जाता है, ये सेकेंडरी है, it is secondary. First क्या है? The first interest is nation, हमारा देश, है ना, देश परमो धर्मा, देश ही सबसे बड़ा धर्म है हमारे लिए। तो ये सिखाया जाता है आर्मी में कि देश के लिए जान दे दी, घर वालों के बारे में नहीं सोच रहे। एक भी ऑफिसर, एक भी आर्मी पर्सन ये नहीं सोचता कि मेरे घर में मैं ही अकेला कमाने वाला हूँ, मेरी वाइफ अकेली है, वो अगर वो मर मैं मर गया तो वो है ना अकेले रह जाएंगे, बच्चे अकेले, उनकी देखरेख कौन करेगा, या मेरे बूढ़े माँ बाप हैं। ऐसे बहुत सारी स्टोरीज आप सुनते हैं, सुनते नहीं सुनते हैं कि एक ही पर्सन था और वो आर्मी में था, राइट। बल्कि उनकी जो वाइफ्स होती हैं वो ये खुद खुद कहते हैं कि जो अब हमारा बेटा या बेटी है उसे भी आर्मी में भेजेंगे हम। तो इतनी उनके अंदर ताकत होती है कि मरने के बाद भी उसी दिन बोलते हैं कि बेटे को भी आर्मी में ही भेजना है देश की सेवा करने के लिए। तो ये उनके खून में, ये उनके खून में डाल दिया जाता है कि परिवार सब बाद में है, रिश्तेदारी सब बाद में है, पहले क्या है देश, देश होगा तो हम होंगे, हमसे देश नहीं है, समझ में ना बात, देश से हम है।
राइट। देश है तो हम हैं, कंट्री है तो हम हैं, अगर कंट्री नहीं होगी तो कहाँ जाएंगे आप? तो ये उन्हें सिखाया जाता है, ठीक है ना, और इसलिए वो अपनी जान भी दे देते हैं। अब ये जो आर्मी का रूल है, ठीक है, I hope आपको बात समझ में आई होगी बहुत सीरियस नोट पे, ठीक है, कि nation is always first, nation has always the priority. ये जो बात है, ये वाली बात हमारे खुद भी हमारे यहाँ लगती है। अब कंपनी में सोचो, कंपनी में कैसे बात लगती है, तो कंपनी के लोगों को सिखाया जाता है कि तुम्हारा इंडिविजुअल इंटरेस्ट, मेरा इंडिविजुअल इंटरेस्ट क्या है, वही मेरी फैमिली, पैसा, प्रमोशन, समझ रहे हो बात को, वो सेकेंडरी है, ठीक है ना। सबऑर्डिनेशन यानी कि वो सेकेंडरी है to general interest. General interest क्या है? कंपनी का गोल, कंपनी का फायदा, सबका फायदा। क्योंकि कंपनी गोल अचीव करेगी तो भी हम गोल अचीव करेंगे, नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये क्या है? सबऑर्डिनेशन ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट, मेरा खुद का अपना इंटरेस्ट बाद में है, मेरी कंपनी और मेरे जो कॉमन गोल्स हैं वो मुझसे पहले, ठीक है। ये बात बात समझ में आई होगी आपको, ठीक है ना। तो इसके साइड वाले पेज पे क्या लिखेंगे, इससे रिलेटेड बात है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, सबऑर्डिनेशन ऑफ, सबऑर्डिनेशन वाले पॉइंट के लिए हम क्या लिखेंगे, राइट। इसका मतलब क्या हुआ, that is, side वाले पेज पे लिखेंगे ईच इंडिविजुअल, हर एक इंडिविजुअल इन कंपनी या organisation should sacrifice his personal interest for, हाँ कंपनी के इंटरेस्ट के लिए ना, फॉर अचीविंग कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशनल गोल, ठीक है, आर्मी की तरह, ठीक है ना। अब एग्जाम में एक बार गर्मा गर्म क्वेश्चन बताओ क्या है इससे रिलेटेड। अब ध्यान समझना वो क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन एग्जाम में आया, if salary increment of employee is due but company, जो हमारी कंपनी है वो बेचारी लॉस में चल रही है, कंपनी is in loss, वो देखा आमिर खान वाला, वो बहुत ही बढ़िया मूवी है वो जो मैंने आपको सीन दिखाया है। सारे प्रिंसिपल्स उसमें मैनेजमेंट के लगा सकते हैं आप, डिस्कस करेंगे वो भी। वो कंपनी लॉस में चल रही है, ठीक है। आमिर खान कह रहा अभी शर्ट का ऑर्डर पूरा करना याद है ना, कंपनी is in loss, ठीक है। एम्प्लॉय सेट, जितने भी एम्प्लॉय हैं, एम्प्लॉय एग्रीड कह लो, employee agreed that they will drop, और कह दो लीव, छोड़ रहे हैं वो, they will drop their increment. ऐसे महान लोग कहाँ होते हैं आजकल कि अपनी बढ़ रही है सैलरी, अपनी सैलरी को क्या कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, to make the loss good, वो कंपनी का लॉस गुड करने के लिए इंक्रीमेंट छोड़ रहे हैं। तो बताओ which Henry Fayol's principle is followed. ये बच्चों मैं बताऊं ना, अभी तो बहुत आसान से लग रहे होंगे तुम्हें, अरे सर तो अच्छी बात है, तो समझ गए हम बात में भी कोई बात है, लेकिन जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है ना, यही क्वेश्चन जब मैं तुम्हें टेस्ट में दे दूंगा तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे तुम्हारे कि ये क्या चक्कर है। इसका मतलब मुझे फोर्टीन के फोर्टीन प्रिंसिपल बहुत तरीके में याद होने चाहिए, तब जाके बात बनेगी, ठीक है। अभी तो आसान लग रहा है which principle is followed, तो अभी तो आप आंसर दे दोगे झट से, so principle of subordination of individual interest to general interest. अभी तो तुम जवाब दे दोगे आसानी से कि भैया उन्होंने अपना इंटरेस्ट को बाद में रखा कि हमारी अपनी सैलरी छोड़ दी कंपनी का लॉस बचाने के लिए। लेकिन जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो फोर्टीन के फोर्टीन अगर आपके सामने याद आएंगे तभी आप इसको पहचान पाओगे, हाँ भाई हमने सेक्रीफाइस किया है, ठीक है। तो I hope समझ में आएगी बात। तो जब टेस्ट दूंगा तब देखेंगे क्या गुल खिलाते हो तुम। और फिर अगली बात, सर इसमें क्या पॉजिटिव है, अगर मैं इसे फॉलो करता हूं तो दो पॉजिटिव बातें, और मैं इसे फॉलो नहीं करता तो दो नेगेटिव बातें। अगर मैं इसको फॉलो करता हूं तो क्या फायदा होगा, कंपनी का गोल अचीव होगा, organisation goals first achieved. I hope ये बात समझ में आ गई होगी। दूसरा, गुड रिलेशनशिप है ना, याद आ रही बात, good relationship between किसके बीच में? वर्कर्स एंड मैनेजमेंट, ठीक है जी। क्या नेगेटिव असर होगा अगर मैं प्रिंसिपल फॉलो नहीं करता तो? पहला नेगेटिव बताओ, ऑर्गेनाइजेशन गोल अचीव नहीं होंगे, हम अपने पर्सनल गोल अचीव कर जाएंगे, नहीं कंपनी लॉस में रहेगी और मैं सैलरी बढ़वा लूंगा। तो ऑर्गेनाइजेशन गोल्स not achieved. और दूसरा lack of coordination. Sir coordination भी नहीं हो पाएगा, हम्म, क्या करें, सब अपने अपने फायदे की सोचते हैं भैया दुनिया में। सच कह रहा हूँ नहीं मैं झूठ कह रहा हूँ? सच कह रहा हूँ ना, समझ गए? ठीक है, राइट। तो अगर आपने नोट नहीं किया, ये ऊपर से आप सबऑर्डिनेशन वाला पॉज करके नोट कर सकते हैं। ओके, तो आइए चलते हैं अब अगले <clears throat> principal की तरफ। समझ में आ गया ना ये वाला? अब आता है प्रिंसिपल ऑफ रेमुनरेशन। ये तो तुम बहुत बार सुन चुके हो, है ना, ये मैंने तुम्हें कई बार <clears throat> इसके ही एग्जाम्पल दिए हैं, प्रिंसिपल ऑफ रेमुनरेशन, है ना, राइट। समझ में आया ना बात? तो इसके बारे में मैंने तुम्हें कई बार एग्जाम्पल दिया ही है, ठीक है, तो वही एग्जाम्पल भी यहीं लिख लेते हैं, राइट, जो पहले दिया था वही लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इसको दोबारा समझाने की जरूरत है क्या? अरे प्रिंसिपल ऑफ रेमुनरेशन मतलब फेयर रेमुनरेशन, सही काम सही दाम, है ना, जैसा काम बिल्कुल वैसा ही परफेक्ट उचित दाम, ठीक है। तो एग्जाम्पल वही बेस्ट है जो मैंने आपको दिया, वही लिखना है एग्जाम में भी। For example for Google C E O, Google C E O Sundar Pichai, net पे उनके बारे में आप पढ़ सकते हैं। three hundred two crore rupees approximate इतना ही है, एग्जैक्ट अमाउंट पता नहीं है, इज ज्यादा कम नहीं, is fair remuneration, ठीक है, which depends upon, जो उस which depends, उन्हें जबरदस्ती नहीं दिया जा रहा इतने पैसे, पैसे फालतू नहीं आ रहे गूगल वालों के पास। Which depends upon his nature of work. तो जब गूगल क्रोम यूज करते हैं ना, वो उन्हीं की देन है, ठीक है ना, जो उनके नेचर ऑफ वर्क पे डिपेंड करती है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई? तो सिंपल सी बात है, इसमें कोई बहुत ज्यादा दिमाग लगाना है ही नहीं, ठीक है ना। और क्यों दिया जाता है बताओ? अगर मैं उसको कम दूंगा, अगर रेमुनरेशन आप किसी को कम देंगे तो क्या होगा, वो एम्प्लॉय सेटिस्फाई भी नहीं होगा और वह काम ढंग से भी नहीं करेगा। अगर आप किसी को पैसा ज्यादा दे देंगे ठीक है ना, तो क्या करेगा वो, उसका मिसयूज करेगा, राइट, तब भी वो काम ज़्यादा ठीक से नहीं करेगा, ठीक है। इसलिए फेयर दें, जितना बनता है उतना ही देना चाहिए, ठीक है। हेनरी फेयोल ने ये बोला। अब बात करते हैं अगर मैं फेयर रेमुनरेशन का प्रिंसिपल फॉलो करता हूं, ठीक है, आप साइड वाले पेज पे लिखेंगे फेयर रेमुनरेशन, दिख रहा है ना? हाँ सर दिख रहा है, थोड़ा ऊपर चला गया था। फेयर रेमुनरेशन, अगर मैं फेयर रेमुनरेशन का प्रिंसिपल फॉलो करता हूं तो क्या पॉजिटिव है, और फॉलो नहीं करता हूं तो क्या नेगेटिव है? आइए, आपका इंतजार था। बताइए, अगर मैं फेयर रेमुनरेशन का प्रिंसिपल फॉलो करता हूं तो क्या पॉजिटिव मिलेंगे, और नहीं करता तो क्या नेगेटिव मिलेंगे? बोलो, सोच पा रहे नहीं सोच पा रहे? पहला फायदा, अबे अगर तुम्हें घर वाले पॉकेट मनी ज़्यादा ना दे और कम भी ना दे, बिल्कुल बढ़िया दे, मैं तुम सेटिस्फाई हो जाओ, तो क्या होगा? हाई लेवल ऑफ मोटिवेशन, काम करने में मज़ा आएगा कि हाँ भाई मेरी कंपनी मुझे ठीक ठाक पैसे देती है तो मैं और काम करूँगा तो मेरी सैलरी और बढ़ सकती है, ठीक है। और good relationship between management and workers, ये तो हम कई जगह यूज कर चुके हैं, बिटवीन मैनेजमेंट एंड वर्कर्स। अगर मैं किसी को फेयर रेमुनरेशन नहीं देता, यानी यहाँ कहने का मतलब है मैं ज़्यादा नहीं कम देता हूँ, फेयर रेमुनरेशन देता हूँ तो पैसा कम ही देता हूँ, भाई मैं इतना ही दे पाऊंगा, बोल खेलना तो खेलो वरना गेट आउट वाली बात है। वो कह रहा है यार बेचारा नौकरी जाने से अच्छा कम में ले लो, तो क्या होगा? लैक ऑफ मोटिवेशन, वो काम आपका ठीक से नहीं करेंगे, वही लिखना है, लैक ऑफ मोटी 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 मोटी, जिसकी बीवी मोटी उसका भी बड़ा नाम है, लैक ऑफ मोटिवेशन, गन निकल जाते हैं अपने आप ही। और दूसरा क्या होगा इसका उल्टा, अनहेल्दी, क्या होगा? अनहेल्दी रिलेशन किसके बीच में? Between management and worker. जो लिखा है उसका उल्टा कर दो बस। I hope बात आपके घुटनों तक पहुंच चुकी होगी बहुत ही सिंपल तरीके से।
ठीक है जी, ये था आपका प्रिंसिपल ऑफ फेयर रेम्यूनरेशन। ठीक है, नोट आपने साथ के साथ कर ही लिया होगा। आइए और चलते हैं अपने अगले प्रिंसिपल की तरफ, सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन। ये बड़ी बड़ा मजेदार है, आह टमाटर बड़ा मजेदार। ठीक है, यही बड़ा मजेदार है, सेंट्रलाइजेशन एंड डिसेंट्रलाइजेशन। अब देखो ये पता है, ये हमारे, मैंने कहा ना सारी की सारी चीजें हमारे घर में फॉलो होती हैं। अब ये वाला प्रिंसिपल भी हमारे घर में बिल्कुल अच्छे तरीके से फॉलो होता है। ठीक है, अच्छा एक बात बताओ, तुम्हें जब बचपन में थे, बचपन की याद है, वो भीगी भीगी यादें, ठीक है ना, तो जब बचपन में थे तो जो आपके सारे डिसीजंस होते थे मेन, किस स्कूल में जाना है, कहाँ पढ़ना है, कैसे करना है, ठीक है, सामान कहाँ से लाना है, वो सब पापा मम्मी लिया करते थे। ठीक है ना, यानी कि सब कुछ घर वाले की तरफ से ही हो, होता था, राइट। अब क्या होता है, अब जिस स्कूल में आप हैं ये पापा ने डिसीजन ले चुका है और वो आप उस स्कूल में पढ़ ही रहे हैं। I hope बहुत सारे बच्चे बचपन से या काफी सालों से सेम स्कूल में पढ़ रहे होंगे। लेकिन आपको कोचिंग कहाँ पढ़नी है, है ना, जैसे अकाउंट्स की कोचिंग आप कहीं पढ़ रहे होंगे, है ना, किसी टीचर के यहाँ, राइट, इकोनॉमिक्स की पढ़ रहे होंगे, ठीक है, बिजनेस तो मैं पढ़ा रहा हूँ, राइट, फिर भी हो सकता है कहीं पढ़ रहे होंगे। तो आपको ये सब्जेक्ट कहाँ पढ़ना है, पर्टिकुलर कोचिंग कहाँ पे लेनी है, ये डिसीजन आप लेते हैं, लेते हैं लेते हैं, समझ ना बात। तो यही होता है सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कंपनी के मेन मेन मुद्दे। अब भैया कहाँ घूमने जाना है ये तो पापा ही बताएंगे ना। अब तुम कहते हो स्विट्जरलैंड ले चलो, तो पापा स्विट्जरलैंड थोड़ी ले जाएंगे यार, है कि नहीं बात। बजट भी तो होना चाहिए, पैसे भी तो होने चाहिए। ये थोड़े बोलते हैं चलो भाई चलो बैग पैक कर लो, ये रहा पीछे वाली गली में, ऐसा थोड़ी होता है। तो मेन डिसीजन पापा लेंगे, देखो भाई यहाँ जा सकते हैं, यहाँ है, इतने दिन की छुट्टी हो सकती है, ये हो सकता है, ठीक है, राइट। लेकिन हो सकता है जब घूमने जाए तो तुम्हें होटल कौन सा लेना है ये आप नेट पे सर्च कर लें। तो ये पापा ने कहा चलो ये अपनी तरफ से, आजकल तो बहुत सारी साइट्स आती हैं, ओयो वगैरह, ठीक है, गोआईबीबो, मेक माई ट्रिप, यात्रा, बहुत सारी साइट्स आती हैं, ठीक है। और वो आता ट्रिवेगो वाले अंकल जी नहीं आते, है ना, बहुत सारी साइटों से आप परेशान हैं, इसलिए बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करके आपके यहाँ से यहाँ से यहाँ से आपके लिए लेके आता हूँ, ठीक है, ट्रिवेगो पे सर्च कर लिया, तो ये आपकी मर्जी है। तो मेन डिसीजन कहाँ जाना है, कितने दिन के लिए जाना है, उसे बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन, यानी कि जो पापा और मम्मी लेंगे। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है नॉर्मल डिसीजन जो लेने हैं वो कौन लेगा, वो आप ले सकते हैं, यानी कि जूनियर लोग ले सकते हैं। समझ में ना बात, ठीक है। यानी कि अगर कोई मेन काम करना है तो वो बड़े लोग लेंगे डिसीजन। अब शादी का डिसीजन, ठीक है, अब ये मत कहते ना वो तो हम ही ले लेंगे, है ना, ये बात तो ऐसे तो बात सही कह रहे हो तुम, ठीक है। अगर मान लो आपने कहा घर वालों से आप ही करा दीजिए, तो मेन डिसीजन भैया शादी होनी है वो तुमने डिसीजन ले लिया, कहाँ होनी है, कितना बजट होगा, कैसे होगी, कहाँ होगी, ठीक है। आज मेरे यार की शादी है, नागिन डांस करोगे तुम, है ना, लेट लेट के ऐसे, ठीक है। तो भैया ये तुम्हारे डिसीजन हो गए। मेन डिसीजन कि खाने पीने में क्या होना है, कौन सा वेन्यू होगा, कौन सा कैटरर होगा, ये पापा ने ले लिया। तो मेन डिसीजन को कहते हैं सेंट्रलाइजेशन और रूटीन डिसीजन को कहते हैं डिसेंट्रलाइजेशन। तो देखो ये बात लिखी है, सेंट्रलाइजेशन मतलब concentration of decision making power with top management, यानी कि जितनी भी डिसीजन मेकिंग पावर है वो किसके पास है, टॉप मैनेजमेंट, पापा पापा के पास है। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब डिसीजन मेकिंग पावर डिस्पर्जल, यानी कि बांटना। आप क्या करते हैं, डिसीजन को बांट देते हैं और decision making power among more than one person, एक जनों से ज्यादा में बांट देना, आपको भी वो पावर दे देना। हालांकि इस चैप्टर को हम ऑर्गेनाइजेशन वाले चैप्टर में हम इस टॉपिक को बहुत अच्छे से और पढ़ेंगे, ठीक है ना। फिलहाल यहाँ तो उन्होंने बताया कि सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन होना जरूरी है, एक बंदा सारे डिसीजन नहीं ले सकता। अब देखो रिलायंस जियो फ्री करना है, ठीक है ना, रिलायंस जियो फ्री करना है तो ये किसका डिसीजन है, यही एग्जाम्पल लिखेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल क्या होगा, सेंट्रलाइजेशन एंड डीसेंट्रलाइजेशन, इस वाले प्रिंसिपल का एग्जाम्पल क्या होगा। For example, for how many months Reliance Jio, Jio दन दना दन, है ना, Reliance Jio will be free for public, कितने दिन के लिए ये जियो के सिम फ्री रहेगी। जैसे मुकेश अंबानी जी ने छः महीने फ्री किया, तो ये कौन लेगा decision, it will taken by only, the decision is taken by only Mukesh Ambani, यानी कंपनी के M D. It is called centralisation. सुना ये बात, ये बात तो ये होगी भाई उनको मेन डिसीजन लेना है, बट रिलायंस के जितने भी सिम होंगे, सिम कार्ड आपने खरीदे होंगे ना, और हमारे यहाँ तो इतनी लंबी लाइन लगी थी, मतलब लोग चालीस पचास पचास लोग लाइन में लग के खड़े होकर सिम ले रहे हैं, ब्लैक में बेच रहे हैं लोग, मतलब फ्री की सिम बांट रहे हैं तो उसे भी दो सौ ढाई सौ तीन सौ रुपये में सेल किया जा रहा है SIM. But SIM is distributed at which area is decided by junior employees. अब भैया एक बात बताओ, जैसे भाई मैं नोएडा में पढ़ा रहा हूँ आपको, है ना, हम नोएडा में रह, रहते हैं, तो नोएडा में किस एरिया में, किस सेक्टर में, समझ में बात, सिम बांटनी है, तो ये मुकेश अंबानी मुंबई से थोड़ी आएंगे चल के, अरे भैया सेक्टर सेवेंटी में बांटो, फिर सेक्टर सिक्सटी टू में बांटो, फिर सेक्टर वन फिफ्टी में बांटो, ऐसा नहीं होता। वो तो जो यहाँ का हेड होगा, नॉर्थ हेड होगा या नोएडा का जो हेड होगा, वो बताएगा भाई किन किन जगहों पे हम यहाँ पे कैनोपी टाइप लगा देते हैं ना, छोटी सी टोपी टाइप कैनोपी, वहाँ लोग बैठे होते हैं बांटने के लिए फ्री सिम, वो या किन दुकानों पे हमें सिम को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो ये वो डिसीजन लेंगे। तो इसे हम क्या बोलेंगे, it's called decentralisation. I hope बात घुटनों तक चली गई होगी, ठीक है। ये तो हो गया हमारा एग्जाम्पल, ठीक है ना, राइट। अब बताओ जनरली क्या होता होगा, कौन सी कंपनी ज्यादा डिसेंट्रलाइज होती होगी और कौन सी कंपनी कम डिसेंट्रलाइज होती है? अब बताओ ना, लाइक अगर एक लोकल शॉप है तो सेंट्रलाइज होगी डिसेंट्रलाइज होगी? सर वो सेंट्रलाइज होगी क्योंकि एक ही बंदा, मान लो आपके पापा का शोरूम है या दुकान है या शॉप है, ठीक है, बिजनेस करते हैं, तो पापा ही खुद संभाल लेते हैं तो सेंट्रलाइज हो गया। आप उनके साथ मिलकर अगर संभाल रहे हैं तो आपको जो पावर देंगे वो डिसेंट्रलाइज। तो जनरली क्या होता है, जनरली बिग कंपनीज यानी big organisations have more centralisation, है ना, ओ सॉरी गलत बोल रहा हूँ, मोर डिसेंट्रलाइजेशन। जैसे कि रिलायंस अगर यू पी में भी है हमारे, ठीक है, एम पी में भी है, राजस्थान में भी है, तो वहाँ के लोगों को पावर दे दी कि अपने हिसाब से सिम को डिस्ट्रीब्यूट करें, डिसीजन ले सकते हैं। मुकेश अंबानी हर जगह जाकर डिसीजन नहीं ले सकते, समझ ना बात, राइट। फॉर एग्जाम्पल दूसरा एग्जाम्पल क्या लिख सकते हैं, एक तो ये हो गया, एग्जाम्पल और लिख सकते हैं मुंबई डब्बा वाला, बताते ना मुंबई डब्बा वाला की स्टोरी, वो दोबारा देख लें आप जाके वीडियो। मुंबई डब्बा वालास are decentralise organisation, यानी वो डिसीजन टॉप लेवल नहीं लेते, हर कोई पर्सन वहां पे अपने हिसाब से डिसीजन ले सकता है, ठीक है। अगला एग्जाम्पल देखिए, अगला एग्जाम्पल क्या होगा, यही एग्जाम में एक बार क्वेश्चन आ चुका है, गर्मा गर्म क्वेश्चन, it's hot, ठीक है। अब बताओ क्वेश्चन ये था, in our country India, India है ना, पंचायत सिस्टम होता है, समझते हो पंचायत क्या होता है?
पंचायत का मतलब होता है भाई और बहनों, गांव में जो हेड होता है, प्रधान, ठीक है, उस वो जो देखरेख करता है, उनके साथ के जो लोग होते हैं मिलकर उसे पंचायत बोलते हैं। तो गवर्नमेंट पंचायत को पैसा दे देती है, ठीक है। In our country panchayat have been given, उनको दिया गया सारा का सारा काम, have been given more power, उन्हें ज़्यादा पावर दी गई है कि आप अपने हिसाब से गांव की देखरेख कर सकते हैं, to decide and spend funds यानी कि money granted by Indian government. Government ने इतना हिसाब से अपने हिसाब से खर्च करें, है ना, फॉर इट्स विलेज, अपने गांव के लिए अपने हिसाब से खर्च करें, ठीक है। अब बताओ which principle followed, कौन सा प्रिंसिपल फॉलो किया जाता है, बता सकते हो? सर वही पढ़ रहे हैं तो वही कह रहा हूँ, एग्जाम में ज़्यादा डेंजर हो जाती है बात। अब ये मत लिख के आना एग्जाम में, कई बच्चे क्या लिख के आते हैं, कई बच्चे लिख के आते हैं एग्जाम में sir principle of centralisation and decentralisation follow. ना ना मुन्ना ना, कौन सा प्रिंसिपल फॉलो हो रहा है? Decentralisation. Principle of decentralisation is followed at national level. समझ गए? ठीक है, समझते नहीं है बात को, परेशान होते हो रात को। अब अगली कहानी क्या है बताओ सर? अगली कहानी ये कि अगर मैं ये प्रिंसिपल फॉलो करता हूं तो क्या होगा, और अगर मैं प्रिंसिपल फॉलो नहीं करता तो क्या होगा। तो क्या होगा? पेपर को थोड़ा सा मोड़ लेते हैं, ठीक है जी। आओ, पहली बात, अगर मैं सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन दोनों को फॉलो करता हूं तो पॉजिटिव इफेक्ट, और नहीं फॉलो करता तो नेगेटिव इफेक्ट क्या है? भाई और बहनों बताइए क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है, बताओ। अगर सेंट्रलाइजेशन के साथ साथ डिसेंट्रलाइजेशन भी फॉलो होता है तो क्या होता है? इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग, ठीक है, at middle level as well as lower level. भाई मिडिल लेवल और लोअर लेवल को ये इंतजार करने की जरूरत नहीं है ना कि भैया मुंबई से आएंगे मुकेश अंबानी, फिर वो यहाँ पे डिसीजन लेंगे, फिर हम आगे बात बढ़ाएंगे, फिर आगे हमारा प्रोडक्ट बिकेगा। भैया अपने आप ही ले लो ना मुन्ना ना, अपने आप ही डिसीजन ले लो और जल्दी डिसीजन होगा, ठीक है ना, समझ में आई ना बात। तो इफेक्टिव डिसीजन होगा मिडिल लेवल लोअर लेवल, और क्या होगा? मोटिवेशन, मोटिवेशन भी बढ़ेगा एम्प्लॉइज के बीच में। क्यों?
क्योंकि उन्हें इस बात का यकीन होगा कि कंपनी को इस बात का यकीन है कि हम सही डिसीजन ले सकते हैं। And sense of responsibility, motivation and sense of responsibility, उनके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी जनरेट होगी, भाई मैं जो डिसीजन ले रहा हूँ उससे मेरे जो हेड्स हैं या मेरे ऊपर जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है वो खुश होगा कि हाँ भाई बहुत बंदे ने बिल्कुल सही डिसीजन लिया। अगर मैं सेंट्रलाइजेशन या डिसेंट्रलाइजेशन वाला प्रोसेस फॉलो नहीं करता तो क्या होगा, उसका उल्टा कर दूँ, स्लो हो जाएगा मैटर सारा, स्लो डिसीजन मेकिंग। सोचो कैसे, यानी कि नोएडा में एक छोटी सी दुकान पर या एक शोरूम पर, मोबाइल शोरूम पर भी सिम बांटने के लिए मुझे परमिशन किससे लेनी पड़ेगी, मुकेश अंबानी से। तो वो उनको फ़ोन करना पड़ेगा, उनसे अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, फिर वो मुझे बताएंगे भाई कि कितने बजे कितने सिम फ्री बांटने हैं, ठीक है, कैसे उसको प्रोसेस करना है, कितने दिन में एक्टिवेट हो जाएंगे। तो भैया स्लो हो जाएगा सारा मामला, ठीक है। चलो मैंने बात, यानी हर डिसीजन अगर आपके पापा लेने लगे तो ये बात तक सोचने के लिए कि सर आप पापा आज खाने में कितनी रोटी खानी है, ठीक है, तो ये पापा से पूछोगे क्या, पापा कहेंगे जितनी भूख है उतनी खाओ भैया, है कि नहीं बात। तो स्लो हो जाएगा हर चीज, मैं टॉप लेवल से नहीं पूछ सकता, वो और भगा देंगे भाई क्या भैया इतना दिमाग तो खुद भी लगा सकते हो, ठीक है ना। और दूसरा, अगर हंड्रेड परसेंट डिसेंट्रलाइजेशन हो गया, अगर आप हंड्रेड परसेंट डिसेंट्रलाइजेशन करते हैं तो क्या होगा, misuse of power, misuse of power in case of hundred percent decentralisation. अगर सारी पावर तुम्हें ही दे दें कि ये लो तिजोरी की चाबी, जो खर्च करना है कर दो, जो ऐसे मर्जी चलाना चला लो, तुम तो एक दिन में लुटा दोगे सारे पैसे, है ना। तो घर वाले गाना गाते रहेंगे तो लुट गए तेरी मोहब्बत में। हंड्रेड परसेंट डिसेंट्रलाइजेशन, ठीक है। I hope आपको बात समझ में आई होगी, राइट, कि हमने आज क्या पढ़ा है। हमने आज अपने चार प्रिंसिपल कवर किए हैं और आपने हाथ के हाथ नोट भी कर लिया होगा, है कि नहीं बात, ठीक है। अब बात ये आती है कि सर कुछ क्वेश्चंस जो मैं आपको देना चाहता हूँ, है ना, वो थोड़ी सी दूर चलते हैं, चलते हैं थोड़ी सी दूर जहाँ खट्टे नहीं है अंगूर, राइट। तो पीछे पीछे की तरफ चलते हैं, बुक के पीछे जाएंगे थोड़ा सा आज की क्लास के लिए। Chapter number two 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 two, ये तो भैया चैप्टर नंबर टू, हाँ सर यही है चैप्टर नंबर टू। पहले आते हैं जी एच ओ टी एस पर, जो कुछ एच ओ टी एस मैंने आपको दिए हैं ना, ये वाले बहुत बड़े बहुत बड़े एच ओ टी एस जो आपको मैं दे रहा हूँ, इनमें से पहले आते हैं H O T S twenty five पर। ये आपको होमवर्क में करने हैं, ट्वेंटी फाइव दिख रहा है, दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया, ये पढ़ो जरा ये वाला। When the sales manager is not given the right discount to its buyer necessary to conclude the large scale contract which will profitable of the company। ये ट्वेंटी फाइव ये होमवर्क है, ठीक है जी, समझ आई बात। दूसरा ट्वेंटी सेवन ये होमवर्क है, समझ चुके होगे आप, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स ये भी होमवर्क है, समझ आई बात, ये भी आप समझ चुके होंगे, राइट। पीछे कोई देखें तो एट्टीन, हाँ ये बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, एट्टीन, ठीक है, ये भी होमवर्क है आपका, ठीक है, ध्यान से करना है, एट्टीन। और अगला जो वो होमवर्क है वो है आपकी case study twenty one, twenty one तो कहाँ चलेगी, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, केस स्टडी ट्वेंटी वन भी आपके लिए होमवर्क है, ठीक है जी, राइट। तो जिन बच्चों के पास बुक पहुंच चुकी है वो ये केस करेंगे, ठीक है। जिनके पास बुक नहीं पहुंची है वो यहाँ से नोट कर सकते हैं, नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर मोबाइल में देख रहे हैं तो, समझे ना बात। तो अभी फ़िलहाल आज के लेक्चर के लिए इतना ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो रिकॉल कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा है। सर आज हमने पढ़े थे फिर से अगले चार principle, unity of direction, subordination of individual interest to general interest, principle of remuneration, centralization and decentralization. और कुछ क्वेश्चंस जो मैंने आपको दिए हैं वो करने हैं, ठीक है, समझ में आ गई बात। अभी मैंने कुछ लिखवाया नहीं है, क्वेश्चन बाद में लिखवाऊंगा जो अपनी तरफ से बोर्ड से क्वेश्चन है, राइट। तो मिलते हैं अगली क्लास में, अगले लेक्चर में, ठीक है। कीप लाइकिंग, कमेंट करते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और इस तरफ इस तरफ बढ़ना है ना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और सौ में से सौ लेके आने हैं, इस कसम की तरफ अपने आप को बढ़ाते रहिए। तो मिलते हैं अगली क्लास में। अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना।